Welcome friends to my channel Kriti learning blog. दोस्तों, मैं अब आप लोगों को एक बहुत ही फ़ेमस कहानी जो कि कमलेश्वर जी की लिखी हुई है, दिल्ली में एक मौत, उस कहानी को मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी। तो ये जो कहानी है, इसे मैं टू पार्ट्स में डिवाइड रख रही हूँ। आपके पहले पार्ट के वीडियो में मैं आप लोगों को कमलेश्वर जी के जीवन परिचय दूँगी, साथ ही साथ उनके लिखे हुए कुछ मुख्य जो फ़िल्म पाठकथा है, संवाद है, उन सब के नाम बताऊँगी और उनकी कुछ साहित्यिक कृतियाँ जैसे कि हो गए आपके कहानी संग्रह वगैरह, जीवन वृत्तांत विवरण वगैरह, ये सारों के नाम भी बताऊँगी, ठीक है। और इस वीडियो के पार्ट टू में हम लोग इस कहानी को जानेंगे। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं।
कहानी के प्रवर्तक के रूप में हिंदी साहित्य के पुरोधा कमलेश्वर का जन्म उत्तर प्रदेश राज्य में मैनपुर जिले में 6 जनवरी सन 1932 ईस्वी में हुआ था। बाल्यावस्था में ही पिता की मौत के कारण इनका पालन पोषण मां के संरक्षण में हुआ। मां के वैष्णव संस्कारों ने कमलेश्वर के व्यक्तित्व को काफ़ी प्रभावित किया। मैनपुरी से हाई स्कूल तक शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय इलाहाबाद से हिंदी विषय लेकर एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके बाद इनका साहित्यिक सफर निरंतर अबाध गति से चला। नई कहानी और सारिका नामक पत्रिकाओं का कुशल संपादन इनकी प्रतिभा का उत्कृष्ट उदाहरण है। वे काफ़ी लंबे समय तक आकाशवाणी और दूरदर्शन कार्यक्रमों से जुड़े रहे। बम्बई की फिल्मी नगरी के चकाचौंध को भी इन्होंने नज़दीकी से देखा और फिल्मों के लिए पटकथाएँ लिखी। संवाद लेखन में भी कमलेश्वर जी को पर्याप्त सफलता मिली। दिल्ली दूरदर्शन के महानिदेशक पद पर रह चुके अप, अपने दृश्य श्रव्य माध्यमों को काफ़ी प्रोत्साहित किया। दूरदर्शन पर प्रसारित किया गया इनका धारावाहिक परिक्रमा काफ़ी चर्चित रहा। संग सघ प्रकाशित बंधक लोकतंत्र उनकी समसामयिक जागरूकता को उजागर करता आलेख संग्रह है। संवेदनशील साहित्यकार कमलेश्वर की कहानियों में कस्बों, शहरों, महानगरों की जीवन पद्धति का प्रभाव साफ देखा जा सकता है। दैनिक भास्कर समाचार पत्र से जुड़े कमलेश्वर हमेशा चर्चा में रहते हैं। कमलेश्वर ने अपने 75 के साल के जीवन में 12 उपन्यास, 17 कहानी संग्रह और करीब 100 फिल्मों की पटकथाएँ लिखी। 27 जनवरी 2007 को उनका निधन हो गया। अब चलिए जानते हैं इनके लिखे हुए फिल्म पटकथा एवं संवादों के नाम। तो कमलेश्वर ने निन्यानवे फिलो फिल्मों के संवाद, कहानी या पटकथा लेखन का काम किया है। कुछ प्रसिद्ध फिल्मों के नाम है जिनमें से सौतन की बेटी, लैला, यह देश, रंग बिरंगी, सौतन, साजन की सहेली, राम बलराम, मौसम, आंधी, ये सारे हैं पटकथा और संवादों के नाम।
जो कि अलग अलग समय में लिखे गए, इनके यहाँ पे समय भी दिए हुए हैं। चलिए इनकी साहित्यिक कृतियों के बारे में जाते हैं।
तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही।
इनकी साहित्यिक कृतियाँ निम्न प्रकार की कहानी संग्रह में से है राजा राजा निर्बंसिया, कस्बे का आदमी, खोई हुई दिशाएँ, मांस का दरिया, श्रेष्ठ कहानियाँ आदि।
अब अगले वीडियो में इसके सेकंड पार्ट में हम लोग दिल्ली में एक मौत कहानी को डिटेल में पढ़ेंगे और उसका सारांश को समझेंगे। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो।
नाटक में है चारुलता, अधूरी आवाज़ आदि।
अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
उपन्यास में से है कितने पाकिस्तान, काली आंधी, समुद्र में खोया हुआ आदमी, वही बात, एक सड़क सत्तावन गलियाँ, सुबह दोपहर शाम, डाक बंगला, ये सारी इनकी लिखी हुई कुछ प्रमुख उपन्यास है।
Thank you friends.
यात्रा विवरण में से है यात्रा वृत्त, संस्मरण एवं दैनिक घटनाक्रमों को लेकर छपे आलेखों की लंबी सूची है।
तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अब अगले वीडियो में हम लोग पूरे कहानी को पढ़ेंगे। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.